आ, तो शुरू करते हैं। आज क्या कौन सा सेशन यूज करेंगे? सिक्स, ठीक है। HTML attributes, form और फ्रेम, ठीक है। आज के क्लास में सिर्फ Form हो पाएगा, ठीक है। Form के बारे में क्या जानते हो? किसी को थोड़ा बहुत पता है Form क्या होता है? जो भी पता है बताओ। हम्म, ठीक, और कोई? बुधलाल, मनीषा, गंगोत्री, कोई और बताओ Form के बारे में क्या जानते हो? चलिए ठीक है, शुरू करते हैं। Form जैसे रिया ने बताया कि Form जैसे रजिस्ट्रेशन के लिए जो Form भरते हैं वैसे ही है, ठीक है। जैसे आप लोगों ने क्या किया है, <coughs> एग्जाम Form भरते हो, है ना, एडमिशन Form भरते हो, तो ये सब क्या है, Form है। मतलब Form का मतलब ये है कि जिसमें हम जानकारियां एकत्र करते हैं, ठीक है, जिसमें हम अपने बारे में या फिर किसी से, किसी के बारे में जानकारियां देते हैं या लेते हैं, तो वो हम Form के माध्यम से करते हैं। जो हम ए फोर पेपर या फिर किसी भी प्रकार के पेपर में जब Form भरते हैं, अपनी जानकारियां देते हैं, वो क्या कहलाता है, ऑफलाइन या फिर मैनुअल Form कहलाता है। वैसी चीज़ें हम आ, क्या बोलते हैं, कंप्यूटर्स में जो बनाते हैं उसको हम क्या बोलेंगे, ऑनलाइन Form कहलाएगा, ठीक है। वेब पेज में भी हम जानकारी देते हैं, जैसे आप ईमेल बनाते हो तो अपना Form भरते हो, अपनी जानकारियां देते हो, ठीक है। जैसे आप फेसबुक बनाए या फिर जीमेल बनाए, ठीक है, तो ऑनलाइन Form हुआ। आ, और क्या चीज़ होता है, एग्जाम Form ऑनलाइन भरते हैं, उसमें भी आप जानकारियाँ देते हैं, जो जानकारी मांगी जाती है वो जानकारियाँ देते हैं, ठीक है। तो अब जैसे Form को कैसे डिजाइन किया जाता है, तो HTML क्या करता है कि हम इसमें वेब पेज बनाते हैं, तो वेब पेज में हम Form भी बना सकते हैं, Form में जानकारियाँ कलेक्ट करने के लिए, ठीक है। जानकारी अलग-अलग प्रकार की होती है, उसी के हिसाब से हम उसमें क्या करेंगे, जानकारियों को कलेक्ट करने के लिए ऑप्शन यूज करेंगे, ठीक है। तो Form में क्या-क्या चीज़ें होगी वो देखेंगे, ठीक है। तो मोटे-मोटे हिसाब से यही जानेंगे कि Form में जानकारी कलेक्ट की जाती है, डेटा कलेक्ट किया जाता है, ठीक है। तो जैसे हम इसको यूज करेंगे आपको की जानकारी के लिए, और बॉक्स यूज करेंगे, text box, text area, drop down menu, ठीक है, Check Box, Radio Button, ये सब चीजें क्या होगा, Form Form के हिस्से हैं, Form के एलिमेंट्स हैं, जिसके माध्यम से हम क्या करते हैं, जानकारी कलेक्ट करते हैं, ठीक है। तो और इसमें क्या चीज होती है, ये किसके Form, इसका टैग होता है क्या, जैसे टेबल का टेबल टैग होता है, है ना, HTML tag होता है, वैसे ही इस Form का क्या होता है, Form टैग होता है। ओपनिंग टैग होगा और क्लोजिंग टैग होगा, और Form के अंदर क्या होगा, Form के एलिमेंट्स होंगे, जिसको हम जानकारी जो जानकारी लेने के लिए, ठीक है। Form टैग के अंदर एक मेथड होता है, ठीक है, और एक एक्शन होता है। एक्शन का मतलब क्या होता है, कोई काम होना, क्या एक्शन का मतलब क्या होता है? काम का होना, ठीक है। तो क्या काम, इसमें दो तरीके का काम होता है, गेट और पोस्ट। गेट का मतलब क्या होता है? पाना होता है, होता है ना, और पोस्ट का मतलब भेजना, किसी को भेजते हैं, ठीक है। तो एक्शन में देखा जाएगा कि गेट कर रहे हैं मतलब हम कोई चीज जानकारी पा रहे हैं, किसी से पा रहे हैं। तो जैसे हम सर्वर से डेटा, डेटाबेस से प्राप्त कर रहे हैं या फिर दूसरे फॉर्म से पाना, कहीं ना कहीं से हमको मिलेगा, उसको हम बोलते हैं गेट Attributes कहते हैं। ऐसे ही क्या होता है, पोस्ट होता है, ठीक है। पोस्ट जो मेथड है वो क्या करेगा, पोस्ट में हम जानकारी को दूसरों को देंगे, जैसे डेटाबेस में अपडेट करने के लिए या फिर डेटा को स्टोर करने के लिए हम यूज करेंगे या फिर ईमेल सेंड करने के लिए करेंगे, तो ये सब क्या कहलाएगा, पोस्ट कहलाएगा, ठीक है। तो ये H T M, H T T P का मेथड है। एच टी टी पी जानते हैं आप क्या होता है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, मतलब जानकारी को एक जगह से दूसरे जो ट्रांसपोर्ट करने के लिए हम यूज करते हैं उसी को प्रोटोकॉल कहते हैं, ठीक है। इंफॉर्मेशन क्लाइंट आर्किटेक्चर के बीच में, क्लाइंट और सर्वर के बीच जो भी जानकारियां एक जगह से दूसरी जगह जाती है उसको हम आ, क्या बोलते हैं, प्रोटोकॉल कहते हैं, उसके अंतर्गत जाता है, ठीक है। तो हमारा वेब पेज भी एक सर्वर में होगा, क्लाइंट पे आएगा, ठीक है, और, और क्लाइंट से जानकारी सर्वर पे जाएगा, तो इसीलिए क्या, क्या बोलते हैं, प्रोटोकॉल यूज करेगा। हम नेटवर्किंग में पढ़ेंगे, ठीक है। आप लोग के जो पहले, इसके पहले वाले जो सेशन में है उसमें नेटवर्किंग का हिस्सा है, उसमें ये सब चीजें दी हुई है प्रोटोकॉल, ठीक है। एच टी टी पी है, टी सी पी I P है, तो ये सब चीज़ क्या है, प्रोटोकॉल्स, ठीक है। तो यहाँ पे हम एच टी टी पी पढ़ेंगे तो इसमें स्पेसिफाई करेगा गेट और पोस्ट, गेट प्राप्त करने के लिए और पोस्ट भेजने के लिए, ठीक है। और क्या चीजें होती है यहाँ पे एक्शन में देखे थे, एक्शन में होता है एक यूआरएल, यूआरएल होता है, ठीक है। यूआरएल मतलब यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेशन, मतलब हम जो फॉर्म दे रहे हैं, हम जो मेथड एक्शन करेंगे तो वो इफेक्ट क्या करेगा, कहाँ जाएगा, ठीक है। जैसे एक जगह से दूसरी जगह, जैसे आप क्या करते हैं, आ, क्या करते हैं कि मान लो कि हम जीमेल की बात करते हैं, आपने उसमें क्या किया, गूगल आईडी डाले और पासवर्ड डाले, और जैसे ही बटन दबाते हैं सबमिट का या फिर लॉगिन का, तो क्या होता है, वो जानकारियां कहाँ जाता है, सर्वर पे जाता है, सेंड करता है। तो वो सर्वर का एड्रेस जो होगा, यूआरएल जो होगा, वो यहाँ होगा, कहाँ, एक्शन के अंदर, ठीक है। परफॉर्म क्या करेगा, आपका यूजर आईडी और यूजर पासवर्ड को लेके जाएगा और सर्वर में चेक करेगा, ठीक है। तो चेक करने वाला प्रोसेस अलग है, लेकिन वो जानकारी कहाँ जाएगा उसी को बताते हैं क्या, यूआरएल में, किसमें, यूआरएल में। और यूआरएल कहाँ लिखा जाता है, एक्शन के अंदर, ठीक है। वो एक्शन लेगा, क्या करना है ये बताएगा कि आप Submit Button पर क्लिक करते हो तो क्या करेगा, ठीक है। तो आगे देखते हैं क्या क्या चीज एलिमेंट्स होते हैं फॉर्म में। यहाँ तक तो समझ में आया?
ठीक है, Form होता है, Form के एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है, एलिमेंट जिसमें हम जानकारी दे आ, प्राप्त करते हैं या कलेक्ट करते हैं। Form का Attributes होता है क्या क्या, एलिमेंट क्या बोलते हैं, एक्शन होता है, एक्शन में क्या होता है, यूआरएल होता है, और क्या होता है, मेथड होता है। मेथड के अंदर क्या होता है, गेट और सेट का मेथड्स होता है, ठीक है। गेट मतलब प्राप्त करने के लिए और पोस्ट मतलब भेजने के लिए। ये कहाँ संबंधित है, डेटाबेस से संबंधित होता है, अपडेट और स्टोरिंग के लिए या फिर ईमेल करने के लिए, ठीक है। इतना Form का एलिमेंट्स हो गया, ठीक है। अब उसके अंदर आते हैं कि Form एलिमेंट के अंदर क्या होता है, ठीक है। Form टैग ओपन होगा और क्लोज होगा, उसके बीच एलिमेंट्स होंगे। तो पहले हम कौन सा जानकारी कलेक्ट करते हैं, Text Box, ठीक है। Text Box का क्या यूज होता है, हम जानकारी प्राप्त करते हैं, जैसे हम बोलते हैं कि यूजर नेम, ठीक है, फादर नेम या student name, father name, mother name, mobile number, Aadhaar number, ये सब जानकारियाँ हैं। इसको हम किसमें कलेक्ट करेंगे, तो Text Box के अंदर करेंगे, ठीक है। Text Box से दो तरीके के होते हैं, एक होता है सिंगल लाइन Input होता है, है ना, Input मतलब प्राप्त करना यूजर से, तो सिंगल लाइन में मतलब एक लाइन के अंदर हम जितना जानकारी प्राप्त कर सकते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, सिंगल लाइन Input कहते हैं, Text Box. और दूसरा होता है मल्टी लाइन Input बॉक्स, जिसे हम ज़्यादा जानकारियाँ प्राप्त करना रहता है तो हम मल्टी लाइन की जरूरत, जिसको हम टेक्स्ट एरिया भी कहते हैं, ठीक है। तो टेक्स्ट एरिया ये कहलाएगा। और जैसे हम आ, किसी पेज के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं, फीडबैक लेना चाहते हैं या एड्रेस का कलेक्शन पूरा बताना, पूरा एड्रेस, फुल एड्रेस यदि बताना है, तब हम इस तरीके से चीजें हम यूज करते हैं। कौन सा, टेक्स्ट एरिया। नेक्स्ट जैसे Radio Button, ठीक है। Radio Button कहने का मतलब ये है कि इसमें आप बहुत सारे ऑप्शन में से कोई एक को चुनते हैं। क्या, बहुत सारे ऑप्शन में से एक को चुनते हैं। जैसे हम बोल सकते हैं कि यूजर की जानकारी चाहते हैं, जैसे जेंडर की बात करते हैं, मेल या फीमेल, ठीक है, दोनों तो नहीं, नहीं सेलेक्ट है, कोई भी एक ही होगा, या तो मेल होगा या फिर फीमेल होगा या फिर ट्रांसजेंडर हो सकता है। तो तीनों में से कोई भी एक ऑप्शन लिया जा सकता है। या फिर हम बोल सकते हैं कि क्लास की बात करते हैं, क्लास मतलब जनरल, ओबीसी, एसटी, एससी, तो कोई भी जिसकी जानकारी ले या फिर स्टूडेंट का ले रहे हैं तो उसमें से कोई एक होगा कि कोई दो दो क्लास में बिलोंग करेगा, नहीं करेगा ना, या तो वो एसटी होगा या फिर ओबीसी होगा या फिर एससी या जनरल, कोई भी एक हो सकता है, ठीक है। तो इस तरीके की चीजों को हम किसमें लेते हैं, किसमें लेते हैं, Radio Button के थ्रू ले सकते हैं, मेल या फीमेल, इस तरीके से जानकारी ले सकते हैं, ठीक। और नेक्स्ट जैसे है Check Box. Check Box मतलब हम टिक करते हैं, ठीक है, चौकोन बॉक्स होता है उसमें टिक करते हैं। तो टिक करने के लिए जो है आपका मल्टीपल ऑप्शन यूज हो सकता है, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं, जैसे हम बोलते हैं कि मान लो एक पूरा Check Box की लिस्ट है जिसमें सब्जेक्ट की बात है, तो आप सब्जेक्ट जैसे ग्यारहवीं की बात करते हैं तो ग्यारहवीं में कौन कौन सा सब्जेक्ट होते हैं, तो जितने भी ग्यारहवीं क्लास के सब्जेक्ट है उसमें हम देख सकते हैं बहुत सारे हैं। अब उसमें हम बोलेंगे कि बायो वाला, तो बायो वाला क्या क्या सेलेक्ट करेगा, ठीक है, जैसे उसमें क्या क्या सेलेक्ट टिक कर सकता है, हिंदी कर सकता है, इंग्लिश कर सकता है, ठीक है, ये जो कॉमन है ये सभी लोग करेंगे। यदि जो बायो ग्रुप वाला है वो क्या क्या करेगा, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स कर सकता है, बायो ग्रुप फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी करेगा। मैथ्स वाला फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स यूज करेगा। कॉमर्स वाला क्या करेगा, वो क्या करेगा, अकाउंट या फिर अपने अकाउंट से संबंधित है, ठीक है, फाइनेंस जो भी है उसको यूज करेगा। आर्ट वाला अपना क्या करेगा, हिंदी इंग्लिश के साथ क्या कर सकता है, आर्ट सब्जेक्ट जो उसका तीन ऑप्शन रहता है ऑप्शनल, उसको ही सेलेक्ट कर सकता है। जैसे अपने यहाँ क्या है, भूगोल है, इतिहास है और राजनीति है, ठीक है, तो इस तरीके से उसको सेलेक्ट कर सकता है। समझ में आया? तो ये आपका क्या है, Check Box है, जिसमें हम मल्टीपल ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं, चेक करते हैं। नेक्स्ट जैसे है क्या है, Drop Down, ठीक है, Drop Down मतलब लिस्ट। जैसे आप मेनू बार में देखिए कि मेनू में क्लिक करते हैं लिस्ट निकल जाता है, उसमें से हम आ, कोई भी एक एक वैल्यू सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। इसमें दो ऑप्शन आते हैं, सिंगल वैल्यू वाला भी आता है, मल्टीपल वैल्यू वाला, ठीक है। जिसमें ए सिंगल वैल्यू में क्या कोई एक को सेलेक्ट करता है, मल्टीपल वैल्यू में कोई एक से अधिक को सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो Drop Down के अंदर हम चाहें तो Radio Button को भी यूज कर सकते हैं। Radio Button कहने का मतलब है मल्टीपल ऑप्शन में से एक सेलेक्ट करना। जैसे हम Drop Down में दे दिया क्या, मेल फीमेल और ट्रांसजेंडर, तो मतलब कोई एक को सेलेक्ट करेगा। हमें यदि सब्जेक्ट को Drop Down में डाल दिया तो क्या करेंगे, मल्टीपल वाले को सेलेक्ट करना पड़ेगा मल्टी वैल्यू करने के लिए, ठीक है। ये Drop Down होता है। Drop Down में यदि मल्टीपल आइटम ले रहे हैं तो हम उसको ऑप्शन के अंदर डालते हैं। किसके अंदर, ऑप्शन Attributes होता है, इसके अंदर हम इसको रखते हैं, ठीक है। तो हम इसको जब प्रैक्टिकल करेंगे समझ में आएगा, ठीक। और क्या चीज होती है एक Form के अंदर, सबमिट होता है, ठीक है। सबमिट जो है Input का जानकारी है ये भी, तो इसको Submit Button है, ठीक। इसमें क्या होता है, विजिटर की जो भी वैल्यू रहती है उसको हम क्या करते हैं, प्राप्त करते हैं। जैसे ही वो सबमिट करेगा तो आपका जो text box, radio button, check box, drop down, जो भी एलिमेंट्स यूज हुआ है उनकी जो जानकारी को क्या करेगा, सबमिट करेगा। और सबमिट करेगा तो क्या होगा, Form का जो एक्शन है आपका कि वो कहाँ जा रहा है, यूआरएल, वहां वो उस जानकारी को भेज देगा। मेथड कौन सा होगा, पोस्ट होगा। तो वो क्या करेगा, सबमिट को क्लिक करते साथ जो बताई गई एक्शन यूआरएल है वहां पे मेथड कौन सा होगा, पोस्ट के द्वारा जानकारी को भेज देगा, ठीक है। तो ये कंप्लीट क्या होता है, आपका Form का काम होता है। एक और बटन होता है क्या, रीसेट। Reset Button का उपयोग हम जो भी एलिमेंट्स है उसको क्लीन करने के लिए करते हैं। जैसे हमने जानकारी डाली और कहीं पे गलती हो गई या हमको चाहते हैं कि हम फिर से डालना चाहते हैं, जानकारी जो डाली है वो सही नहीं है, तो हम क्या करेंगे, रीसेट करेंगे। तो, तो आपके जितने भी एलिमेंट्स होगा Form के अंदर उन सबको क्या करेगा, क्लीन कर देगा, ब्लैंक कर देगा। आप फिर से शुरू से डाल सकते हो। आपको एक को बैक स्पेस या डिलीट बटन दबा के क्लीन करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। जैसे मैं आ, ये बोल सकता हूँ कि मैंने यदि बुधलाल की जानकारी डालनी थी और मैंने बुधलाल का जानकारी पहले ही सबमिट कर दिया, दोबारा डालना है उसकी, तो हम क्या करेंगे, रीसेट करेंगे और उसके बाद जिसका डालना है उसको डाल देंगे, ठीक है। समझ में आया? ठीक है। तो ये मुख्य रूप से है कि हम Form डिजाइन करेंगे तो उसमें क्या क्या चीजें हो सकती हैं। Text Box हो सकती है, टेक्स्ट एरिया भी हो सकता है, Radio Button हो सकता है, Check Box हो सकता है, Drop Down हो सकता है, ठीक है। तो इन सब चीजें और Submit Button और Reset Button हो सकता है, ठीक है। तो ये बटन के अलावा आप कैंसल भी यूज कर सकते हैं, कैंसल बटन बना के कर सकते हैं। इतना सब चीजें होगा, ठीक है। तो ये आपका थ्योरी हुआ। अब हम प्रैक्टिकल करते हैं, उसके लिए मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ, ठीक है। तो जो आपका जितने भी चीजें हैं कैसे यूज करते हैं वो हम देखेंगे। जो पिछला जानकारी है वो सभी जो यूट्यूब में है उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, ठीक है, कि जो भी जानकारियां हैं, पिछला क्लास है उसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जाएगा, तो आप उसमें देख सकते हैं। कहाँ जाएंगे बताओ? W three schools dot com, ठीक है। ये खुला हुआ है, यहीं खोल लेते हैं, ठीक है। यहाँ से हम एक Form वाला ही ले लेते हैं, एलिमेंट्स, ठीक है। यहाँ पे Input बताया गया और चेक, देखो यहाँ पे बताया गया आपको इनपुट्स के रूप में लेंगे। Input मतलब यूजर से जो जानकारी ले रहे हैं उसको हम क्या कर रहे हैं, इन कर रहे हैं, ठीक है। इसलिए Input के अंदर ही हमको बताएंगे कि वो क्या चीज़ें हैं, ठीक है। Text Box तो सब चीज़ वही होगा। क्या क्या चीज़ें बताया गया है, ये सेलेक्ट ऑप्शन दिया है, ये Drop Down के लिए यूज होता है, ठीक है। चलिए इसको एक बार रीड आउट कर लेते हैं। जैसे Input एलिमेंट, Input क्या है, one of the most used form element is the input element, ठीक है। Input element can display the several way depending on the type attribute, ठीक है। तो Input जो एलिमेंट्स है उसका Attributes है क्या, टाइप। तो टाइप में बताता है कि किस प्रकार के Input है, है ना। हम यूजर से जानकारी इन कर रहे हैं, Input ले रहे हैं, तो किस टाइप का है। तो टाइप में क्या आएगा, text box, radio button, check check box, drop down, ये सभी क्या है, Input का टाइप्स है, ठीक है। तो ये क्या किसके अंदर आ जाएगा, Attributes के अंदर आएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, एक मिनट ना, स्क्रीन दिख रही है? आया? ठीक है, हट गया था अभी। ठीक है, तो input टाइप जैसे यहाँ पे हम नोटेशन की बात करते हैं तो ये input टाइप है, input आपका बॉक्स है, आपका एलिमेंट्स है, उसके अंदर टाइप्स जैसे यहाँ पे क्या हुआ है, टेक्स्ट बताया गया। टेक्स्ट क्या है, Text Box है। आईडी जैसे क्या है, इसका नाम आ, पहचानने के लिए ये है कौन सा, तो आईडी दे दिए हम लोग क्या, फर्स्ट नेम। नेम क्या दिए हैं, फर्स्ट नेम, उसका नाम भी फर्स्ट नेम है, इससे पहचानेंगे। तो ये जैसे टाइप हो गया, आईडी हो गया, नेम हो गया, ये input के क्या है, Attributes है। क्या है, Attributes है। और टाइप से पता चलता है वो किस टाइप का input बॉक्स है या input लिया जाता है। ठीक है, वैसे ही जैसे if attributes जो है टेक्स्ट है तो Text Box के लिए टेक्स्ट रहेगा। ठीक, हाँ आगे आ रहे हैं। जैसे ये है सेलेक्ट, Radio Button के लिए उसको रेडियो बताना पड़ेगा। ठीक है, सेलेक्ट Drop Down में सिलेक्शन रहेगा कि Drop Down आता है उसमें से हम कोई भी एक सेलेक्ट कर सकते हैं, फिर मल्टीपल सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो वो हमारे पर बेस करता है। ठीक है कि क्या हम सेलेक्ट करना चाहते हैं। सेलेक्ट क्या है, element define in drop down list. Drop down list में से हम एलिमेंट डिफाइन करते हैं। ठीक है, जैसे यहाँ पे क्या है, ये सेलेक्ट है। ठीक है, सेलेक्ट में आईडी क्या दिया है, कार। नेम क्या दिया है, कार। ऑप्शन है, मतलब आप, आपका जो सेलेक्ट Drop Down बॉक्स का नाम क्या है, कार है। और ऑप्शन में दिया है जैसे वैल्यू दिया है वॉल्वो। ठीक है, और ये क्या होगा, शो करेगी, ये वाला जो ऑप्शन है वो शो करेगा और ये उसका वैल्यू बताएगा क्या है। ठीक है, सेलेक्ट करने पे वैल्यू क्या जाएगा। दूसरा ऑप्शन क्या है, साब, ये उसका दिखाई देगा। फिएट, ऑडी, तो ये सब क्या है, ऑप्शन है, कोई भी एक सेलेक्ट कर सकते हैं कार को। ठीक है, हम जैसे आ, आ, क्या बताएं, क्लास की बात कर रहे थे, जैसे जनरल ले लिए, ओबीसी ले लिए, एस टी, एस सी। ठीक है, ऑर्डर कुछ भी हो सकता है, आगे पीछे कर सकते हैं, किसी को भी ऊपर नीचे कर सकते हैं। ठीक है, तो ये सब क्या है आपका ऑप्शन बताएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। ये ऑप्शन क्या बोलता है, elements define the option can be selected, कौन सी सेलेक्टेड है। By default the first item, uh, in the drop, uh, down list is selected. तो बाय डिफॉल्ट क्या होता है, फर्स्ट आइटम सेलेक्टेड होता है। और to define a pre selected option add the selected attribute to the option, ठीक है। हमको यदि कोई चीज को पहले से सेलेक्ट करना है तो हम क्या करें, सेलेक्टेड आइटम को एट्रीब्यूट्स का यूज करेंगे, ठीक है। जैसे देखो क्या है, यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, ऑप्शन वैल्यू फीएट दिया है और फीएट के अंदर ही क्या है, ऑप्शन, अ, ऑप्शन के अंदर सेलेक्टेड दिया हुआ है। तो मतलब फर्स्ट ऑफ, अ, जब पेज दिखाई देगा तो फीएट ही लिखाएगा, ठीक है। जैसे हम, अ, इस तरीके से कब यूज कर सकते हैं, अ, जैसे हम फॉर्म में भर रहे हैं कि नेशनलिटी, ठीक है, कि आपका राष्ट्रीयता क्या है, तो राष्ट्रीयता में सेलेक्टेड ऑप्शन कौन सा डाल सकते हैं, इंडियन डाल सकते हैं ऑप्शन, जैसे इंडियन हो गया, अ, भूटान वाला हो गया, या फिर जो भी चीज़ें हैं आसपास देशों के। और हमारा, अ, जो पेजेस है ये भारत देश का ही है, तो हम चाहेंगे कि, अ, कि ज़्यादातर चीज लोग कहाँ से आते हैं, भारत वाले ही होंगे, तो हम क्या करेंगे उसमें सेलेक्टेड क्या आ गया, इंडियन आ जाएगा, ठीक है, समझ में आया। तो ये सेलेक्टेड बाय डिफॉल्ट होगा तो यूज करेंगे। नेक्स्ट जैसे है विजिबल वैल्यू, ठीक है, साइज के लिए बताया गया है, ठीक। हम इसको आगे सब कुछ देखेंगे और ये आपका अभी जो है उसमें नहीं देखे हैं, तो चलिए हम, अ, स्टार्ट करते हैं कि ट्राई कर कैसे आपके पास बुक में जो एग्जांपल दिया उसको करके देखते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले देखो आपके पास HTML होगा, बॉडी होगा, ठीक है। यहाँ पे टाइटल नहीं दिया है, ठीक है, तो टाइटल हम डाल देंगे और फॉर्म यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, ठीक, तो इसको हम करके देखते हैं। एक टैग ले लेते हैं जिसको हम एडिट आराम से कर सके, बार बार हमें लिखना नहीं पड़ेगा। कॉपी किए, पेस्ट किए, क्या रहेगा बताओ, कौन सा यूज करेंगे, हेड, ठीक है, हेड क्लोज होगा। हेड के अंदर क्या रहता है, टाइटल रहेगा, ठीक है, हम पेस्ट किए, ठीक है। अब इसको हम क्या करते हैं, रीनेम कर देते हैं, क्या, टाइटल, ठीक।
टाइटल हुआ, टाइटल में डाल सकते हैं क्या, क्या लिख बताओ, इसका टाइटल क्या रख सकते हैं। चलो learn H T M L form, ठीक है, टाइटल सही है। अब उसके बाद हम बॉडी पे आते हैं और बॉडी पे जैसे, अ, दिया गया है क्या, subscribe to your weekly news, ठीक है। तो ये चीज़ दिया है, आप, अ, उसको हेडिंग में भी लिख सकते हैं और पेज में भी लिख सकते हैं। हम हेडिंग में यहाँ चलो लिखते हैं क्या, H T M L form elements elements and attributes, attributes, ठीक है, टाइटल आ जाएगा ये। उसके बाद हम यहाँ पे जैसे, अ, आपके पेज में जो लिखा हुआ है subscribe to your weekly newsletter, ठीक है, तो हम इसमें लिख देंगे, क्लीन कर देते हैं, ठीक। चलिए इतने को ही हम सेलेक्ट कर लेते हैं एक बार, ये ज़्यादा इजी रहेगा। Copy, subscribe to your weekly news, ठीक है, पैराग्राफ क्लोज हुआ। नेक्स्ट है आपका क्या स्टार्ट करना है, Form, ठीक है। Form में जैसे एक्शन यहाँ पे दिया है क्या, लोकेशन दिया हुआ है, यहाँ पे एक्शन में देखो, आ, यहाँ पे एग्जांपल जो दिया है उसमें क्या दिया हुआ है, action slash action page dot P H P, मतलब आपका जो, आ, पेज है, जो पी एच पी पेज है उस पे जाने की बात करता है। हम क्या है किसी और, आ, पूरे यू आर एल को डाल देते हैं। ये लोकल, आ, जैसे ये स्लैश जो दिया है वो लोकल के लिए होता है, ठीक है। तो लोकल मतलब आपके एक ही पे, अ, एक ही, अ, फोल्डर पे जो पेजेस, बहुत सारे पेजेस रहेंगे उसमें का कोई पेज के रखा था हम स्लैश करके यूज करते हैं। अदरवाइज हम क्या करेंगे, कंप्लीट एड्रेस, कंप्लीट यूआरएल पर डालेंगे, ठीक है। इसको लोकल यूआरएल कहते हैं। अपना क्या है, बोलो, H T T P, H T T P भी यूज करते हैं, एच टी पी एस, ठीक है, colon double slash W W W dot example example dot com dot com, ठीक है, स्लैश साइन अप, क्या है, स्लैश साइन अप, मतलब हम साइन कर रहे हैं, sign up dot S P, A S P, ठीक है। अब आगे पढ़ोगे एस पी क्या होता है, ठीक है। ये आपका क्या हो गया, क्या हुआ, एक्शन का यूआरएल हुआ। अब बताते हैं हम मेथड बताना पड़ेगा, हम मेथड यहाँ पे हम आ, क्या यूज करेंगे, तो मेथड क्या होगा, पोस्ट किया है, हम कहीं और भेज रहे हैं, ठीक है, पोस्ट करेगा मेथड। अब वैल्यू को किसमें लिखते हैं, डबल कोट में लिखते हैं, किसमें लिखते हैं, डबल के अंदर, तो उसको हम पोस्ट करेंगे, ठीक है। जब हम कहीं दूसरे पेज से डेटा प्राप्त करते हैं तो हम यहाँ मेथड गेट करेंगे, ठीक है, हम अभी भेजने वाले हैं, इससे पोस्ट करेंगे, ठीक। अब है अगला, याद रखना हम Form के अंदर है ना, अभी Form क्लोज नहीं किए हैं। कैसे दिया है, नेम, क्या नेम, ये नॉर्मल नेम है जो दिखाई देगा, ठीक है। अब नेम के बाद क्या करेंगे, हम वैल्यू प्राप्त करेंगे, वैल्यू लेंगे, पेस्ट, ठीक है। अब क्या लेंगे, वैल्यू Input, क्या है हमारे पास, Input मतलब यूजर से हम डेटा प्राप्त करेंगे। अब ये Input डेटा तो प्राप्त करेंगे, लेकिन किस प्रकार का, किस टाइप का, तो हम टाइप बताएँगे, ठीक है, किस प्रकार का टाइप होगा, तो हम जैसे हम क्या चाहते हैं कि नेम चाहिए, है ना, नेम क्या है उसका टाइप है, वैल्यू डबल कोट के अंदर ही रहेगा नेम, ठीक। और क्या है, उस नेम का नाम क्या होगा, तो नेम, नेम क्या है, Attributes भी है, ठीक है, तो उसका नाम, ठीक है, नेम किसका Attributes है, आइटम, Input जो है उसका, Input एलिमेंट का, हम यहाँ पे क्या नाम दिए, नेम, ठीक है। और कौन सा Attributes होगा, उसकी साइज क्या होगी, ठीक है, या आपके Input बॉक्स का साइज क्या होगा, साइज, साइज की वैल्यू पुट करेंगे, ठीक है। वैल्यू किसमें रहेगा, डबल कोट के अंदर, जैसे यहाँ पे 30 दिया हुआ है, तो ये आपका क्या होगा, Input बॉक्स कंप्लीट। पहला Input बॉक्स, कौन सा Input बॉक्स है ये, नेम, क्या है ये, नेम Input बॉक्स है, ठीक है। नेक्स्ट जैसे दिया हुआ है क्या, पासवर्ड, क्या दिया हुआ है, पासवर्ड, पासवर्ड। और अब आप एक काम करते हैं, हम कंटिन्यू Input लेने वाले हैं तो हम इसी को कॉपी कर लेते हैं, ठीक है, और कॉपी, हमको पूरा एडिट वो करना नहीं पड़ेगा, ठीक है। बार बार क्या यहाँ पे स्पेस रहेगा तो जल्दी सेलेक्ट होगा, ठीक है। पेस्ट, Input बॉक्स क्या लिया है, पासवर्ड है, और हम टाइप क्या है ये, ये भी आपका नॉर्मल है तो हम पासवर्ड लिखेंगे, पासवर्ड। ये पासवर्ड लिखने से क्या होगा, ये पासवर्ड टाइप हो जाएगा। और पासवर्ड के फीचर्स क्या होती है कि वो दिखाई नहीं देता है, ठीक है, जैसा लिखा है तो वो दिखाई देता है क्या, नहीं देता है। नेम क्या रहेगा, पासवर्ड ही आ जाएगा इसका भी नाम, पासवर्ड लिख, ठीक है। और साइज इसका भी 30 डाले, ठीक है। दो Attributes हो गया। नीचे क्या चीज दिया है, लेबल दिया हुआ है, ठीक। इतना रन करके देखते हैं, नीचे वाला को रहने देते हैं, जैसा है वैसे दिखेगा। देखो हमने HTML डाला, Form एलिमेंट और ये टैग एच टू में दिया हुआ था, जैसे ये वाला, ठीक है, ये वाला जो है HTML form element, तो ये इधर आया। उसके बाद subscribe to your weekly newsletter हमने किसके अंदर लिखा हुआ है, पैराग्राफ पी के अंदर लिखा हुआ है। उसके बाद Form स्टार्ट होता है, इसमें नेम दिया हुआ है, उसकी साइज दिया हुआ है, ठीक है, और ये पासवर्ड का उसका साइज दिया हुआ है। अब देखो इसका 30 साइज दिया हुआ है, मतलब 30 कैरेक्टर्स लिख सकते हैं। अब हमारा जो है मोबाइल पे व्यू अच्छा नहीं दिख रहा है तो हम क्या करेंगे, थोड़ा छोटा कर सकते हैं, ठीक है। चलो मैं इसको 20 का कर देता हूँ, क्या साइज को बीस, 20 कैरेक्टर की साइज दे दिया जाता है।
और पासवर्ड को भी मैं 20 कैरेक्टर का करके देखता हूँ, क्या अंतर आता है, आ गया, ठीक है, कंटिन्यूस आया, ठीक है, नेम आया, उसके बाद पासवर्ड कंटिन्यूस आया। तो हम इसको ऐसा भी कर सकते हैं, एक टैग जो यूज करते हैं क्या, ब्रेक, ब्रेक बताया था ना, बी आर होता है, और एक क्या होता है, एच आर होता है, ठीक है। अब देखो ब्रेक हुआ है ना, नए लाइन पे चला गया वो, ठीक है। इतना तक ये है। ये कार वाला दिखा रहा है कि कार में क्या है, Drop Down लिया हुआ है। हम आगे अपडेट करेंगे, वोल्वो, साफ, फिएट, ऑडी जो हम बताया था, कोई भी एक को सेलेक्ट कर सकते हैं। देखो आया, सेलेक्ट आ गया, ठीक है। इसको और ये नीचे जो है Submit Button दिया हुआ है, Submit Button करने पे क्या होगा ये चीज़ बताएगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक्शन कुछ प्रॉपर नहीं है, ठीक है। अब आगे का जो आपके बुक में दिया है उसको हम आ, आ, क्या करते हैं, ट्राई करते हैं कि कैसे उसको वर्क कर रहा है, ठीक है। Input समझ में आया, नेम और पासवर्ड, ठीक है। और देखो कि कौन सा चीज दिखाए, नेम जो कैपिटल में लिखा हुआ है उसी को शो किया है, ठीक है। नेम और पासवर्ड जो है उसको बताया गया है, ठीक है। साइज ही हमने सेट कर दिया कि कैसे होगा। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट जो Input है आपका क्या है, टेक्स्ट एरिया। क्या है, टेक्स्ट एरिया, ठीक है। मतलब हम लंबा जो है एक से अधिक लाइन यदि यूज करना चाहते हैं तो हम टेक्स्ट एरिया की यूज करते हैं। तो Input की जगह क्या यूज कर लेंगे, क्या दिया है, टेक्स्ट एरिया, टेक्स्ट एरिया, ठीक है। ये टेक्स्ट एरिया हुआ। अब टेक्स्ट एरिया में कितने उसके एलिमेंट्स अलग, क्या बोलते हैं, Attributes अलग है, ठीक है। कितने रोज चाहिए, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, रोज। अब रोज कितने हैं यहाँ पे, जैसे बताया है तीन रो, मतलब तीन लाइन में हम अपना एड्रेस लिखना चाहते हैं। नेम जैसे इसमें दे दे क्या, कमेंट, ठीक है, कमेंट कर रहे हैं हम तीन में कमेंट डाल सकते हैं, नोट डाल सकते हैं हम, क्या, कमेंट्स, कमेंट, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, आ, आ, आपका टेक्स्ट एरिया, नेम दिया है कमेंट्स, और इसके जो कॉलम्स जो है साइज दिया है हम थर्टी भी कर सकते हैं और हम ट्वेंटी भी कर सकते हैं, क्योंकि हम अभी ट्वेंटी किए हैं बाकी को, तो हम इसको भी ट्वेंटी कर देते हैं, क्योंकि सभी की साइज जो है, चौड़ाई जो है बराबर हो इसलिए, ठीक है, सबकी साइज बराबर दिखेगा। उसके बाद क्या चीज दिया है, हमारा पैराग्राफ ये जो नीचे दिया है वो पैराग्राफ आवश्यक नहीं है, ये मिट चुका है, ठीक है। तो हम यहाँ पे एक, अ, नया पैराग्राफ स्टार्ट कर रहे हैं। क्या इसमें क्या है, I agree कर रहा है, I agree to the terms and condition, conditions, ठीक, ये आ गए, अ, टर्म्स कंडीशन। अब इसके अंदर चाहिए क्या, हम, अ, क्या करेंगे, एग्री हमसे यदि सवाल पूछा जाता है या तो हम हाँ में बोलेंगे या फिर ना बोलेंगे, दो ही ऑप्शन होना कि और किसे है, या फिर क्या बोल सकते हैं कि, अ, नहीं पता, ठीक है, या फिर नहीं जानते, ठीक है। तो इस तरीके से हम input दें यस या नो, ठीक है। कई लोग क्या होता है टटस रहते हैं कि हम ना, ना, ना बोलना चाहते हैं ना, या फिर ये बोल सकते हैं कि उनके पास जवाब नहीं रहता है तो अभी हम कुछ नहीं बोल सकते, ठीक है। तो उसके लिए तो हम ये यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, क्या एग्री करने के लिए, तो हम Input बॉक्स लाइन डालेंगे, पेस्ट। Input टाइप क्या रहेगा, क्या यूज करेंगे, रेडियो। हम ऑप्शन कर रहे हैं कि यस या नो की बात कर रहे हैं, तो हम टाइप में क्या लिखेंगे, Radio Button, ठीक है। तो रेडियो बस लिखना पड़ेगा आपको, वैल्यू देना पड़ेगा, है ना, कि यहाँ पे नेम ना लिख के क्या है, वैल्यू दिया हुआ है, ठीक है। नेम आर वन दिया है और हम यहाँ पे वैल्यू यूज अलग से लिख लेते हैं, ठीक है। नेम Attributes है ही, तो वैल्यू लिखे, ठीक है, वैल्यू असाइन करेंगे, क्या है वैल्यू यहाँ पे, एग्री। यदि कोई Radio Button में पहला वैल्यू क्या है, एग्री करने के लिए, ठीक। और कौन सा ऑप्शन है Radio Button, एक और, नेम क्या है, आर वन, आर वन मतलब रेडियो वन बोल सकते हैं, बोल सकते हैं ना, आर वन। और इसकी जो है साइज नहीं लिखने, हम Text Box तो है नहीं, तो इसमें साइज Attributes नहीं होगा, ठीक है। अब ये रेडियो में क्या लिखा आएगा, यस, ठीक है, या फिर हम यस की जगह एग्री भी लिख सकते हैं, ठीक है, कोई भी चीज। अब सेम चीजें एक और Attributes यूज करना चाहते हैं, क्या, ठीक है, यस हट गया तो यस। तो हम इसी input को कॉपी कर लेते हैं क्योंकि एक और रेडियो ऑप्शन आ रहा है, तो हम ये क्या रहेंगे, कॉपी और पेस्ट। कॉपी पेस्ट इसलिए कहेंगे कि हमको ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट दोबारा लिखना ना पड़े, ठीक है, Attributes को लिखने की जरूरत ना पड़े, ठीक है। टाइप जैसे रेडियो रहेगा, ठीक है, इसके स्पेस डाल सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे भी, ठीक है। एग्री की जगह क्या आ जाएगा, डिसएग्री, क्या हो जाएगा, डी एग्री, ठीक है। और यहाँ पे ऑप्शन जैसे क्या है, आर टू लिख सकते हैं, नेम क्या हो जाएगा, आर वन की जगह are to कर सकते हैं। यहाँ पे सेम दिया, आर वन ही दिया है, ठीक है, रेडी वन चलो। और क्या चीज दिया है, Attributes नेम सेम रख देते हैं, ठीक है, जैसे भी होगा तो हम पता चल जाएगा, एरर आएगा तो पता चल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे नो कर देते हैं, यस के जगह नो, ठीक है। और क्या चीज दिया हुआ है, एक और Attributes दिया है चेक्ड, क्या चेक्ड मतलब हम ये आ, क्या यूज कर रहे हैं, Radio Button है तो चेक्ड यूज कर रहे हैं, मतलब Radio Button सेलेक्टेड रहेगा। जैसे हम लोगों ने Drop Down मेन्यू में सेलेक्टेड यूज किया था, वैसे ही इसमें चेक्ड और क्या रहेगा, चेक्ड Attributes है, ठीक है, मतलब वो पहले से दिखाएगा, उसमें सेलेक्टेड दिखाएगा। आ गया, कलर चेंज हुआ समझ लो ये, मतलब इसमें कोई गलती नहीं है Attributes से, ठीक है। अब आपका जो ऊपर में जो टेक्स्ट एरिया जो बताए थे उसका क्लोज किए हैं कि नहीं किए हैं? Input पासवर्ड हुआ था और टेक्स्ट एरिया, तो टेक्स्ट एरिया क्लोज नहीं किया, ठीक है, क्लोज करना होगा तो हम कर लेंगे, ठीक। ये बढ़ते हैं, Radio Button हुआ, आर वन, आर वन होगा, चेक हो गया। अब नेक्स्ट क्या दिया है, ये पैराग्राफ ये क्लोज हुआ, पैराग्राफ पी से स्टार्ट हुआ था एग्री वाला, नो हो गया। और यहाँ पे हम पैराब्लॉक को क्लोज करते हैं। इसको पैराग्राफ के अंदर लिखने का मतलब ये है कि ये बाउंड करेगा आपको आ, दोनों आ, क्या बोलते हैं Radio Button को। दोनों Radio Button किसके अंदर है, पैराग्राफ के अंदर है, है कि नहीं? तो दोनों पैराग्राफ में से कोई एक ठीक है। इस एक पैराग्राफ के अंदर दो Radio Button, तो दोनों में से कोई एक सेलेक्ट होगा, एक, दोनों सेलेक्ट हो ही नहीं सकते, ठीक है। तो वो पैराग्राफ में अंदर क्या हो गया, बाउंड हो गया। मतलब क्या है, पैराग्राफ क्या है, पेरेंट एलिमेंट है, और आपका Radio Button क्या है, चाइल्ड Attributes है, ठीक है। तो वो पेरेंट्स के अंदर ही आएँगे, ठीक है। नेक्स्ट जो है आपका, नेक्स्ट पैराग्राफ में आपको Check Box के बारे में बताया गया, ठीक है। तो फिलहाल हम आ, इतना को करके देखते हैं कि क्या होता है। करें, रन करते हैं। ये देखो यहाँ पे देखो नेम आया, पासवर्ड आया और एग्री वाला आया। देखो यहाँ पे एक कुछ प्रॉब्लम आया कि जो पैराग्राफ पी है वो एग्री के अंदर आ गया। एग्री के अंदर आ गया मतलब कहीं ना कहीं हम क्लोज करने में मिस्टेक किए हैं, ठीक है, कि कोई टैग को क्लोज नहीं किए हैं। तो ये कहाँ पे आया है, पी के बाद आया है, आया है एग्री वाले में आया है ना, और एग्री वाले में इसलिए आया है क्योंकि वो टैग क्लोज नहीं हुआ। मैं बोला था ना कि आपका जो एरिया जो है वो क्लोज नहीं हुआ है, ठीक है, ये टेक्स्ट एरिया, तो हमको टेक्स्ट एरिया को क्लोज करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, क्लोज करना पड़ेगा। तो हम उसको क्लोज करते हैं, ठीक है। यही उसके अंदर आए पैराग्राफ के अंदर कंटेंट दिखा दिया है, ठीक है। उसके अंदर जो भी लिखेगा वो स्लैश हुआ और टेक्स्ट एरिया, ठीक है, स्पेलिंग मिस्टेक्स, टेक्स्ट एरिया, ठीक है, ये क्लोज आ गया, ओके हुआ। और ये देखो I agree to the terms and conditions और Radio Button दे दिया यस और नो के लिए, ठीक है। अब देखो ये लाइन से आया, यहाँ पे भी बी आर यूज करके नीचे ला सकते हैं उसको, और क्या चीज लिख सकते हैं कि टेक्स्ट एरिया, ठीक है, टेक्स्ट एरिया के सामने कुछ नहीं लिखा है, ठीक है, लिखा है क्या, नहीं लिखा है, तो हम चाहें तो क्या कर सकते हैं, आपका टेक्स्ट एरिया के सामने जो टेक्स्ट लिखेंगे वो उसका लेबल बनेगा। इसको लेबल टैग का यूज करके भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कमेंट्स या फीडबैक लिख देते हैं, क्या फीडबैक, देखो आगे फीडबैक, ठीक, फीडबैक। और इस टेक्स्ट एरिया के अंदर यदि हम कुछ लिखेंगे तो वो टेक्स्ट के अंदर चला जाएगा। ये देखो ओपन टैग और क्लोज टैग के बीच में यदि हम लिखते हैं कि यहाँ पे कुछ लिखते हैं जैसे आ, Give give me your feedback feedback here, ठीक है। अब देखो हियर कट गया, ठीक है, रन, कर्सर प्रॉपर नहीं आया, ठीक है। आगे यहाँ पे देखो, ठीक है ना, तो जो भी कंटेंट हम Text Box के अंदर आ, मतलब आपका ओपन और क्लोज टैग के अंदर लिखेंगे वो किसमें आ जाएगा, उस टेक्स्ट एरिया के अंदर जाएगा। ऐसे ही आप आ, जो कंटेंट है ऊपर जो है Input बॉक्स का पासवर्ड दिए हुए हैं, नेम दिए हुए हैं, तो उसके अंदर भी लिखेंगे तो वो वैसा ही आएगा, ठीक है। क्लोजिंग टैग यदि करेंगे तब की बात है, ठीक है। यहाँ तक समझ आया तीन चीजें। और ये एग्री वाला हो गया आपका। नेक्स्ट पैराग्राफ में क्या दिया हुआ है आपका, एग्री और डिसएग्री, कंडीशन एग्री डिसएग्री के लिए है। तो हम यहाँ पे हम जैसे क्या, क्या डाल दिए कंडीशन के बाद यहाँ पे कौन सा टैग डालेंगे, बी आर, बी आर लिए मतलब ब्रेक कर रहे हैं, ठीक है। और वैसे ही इसके अंदर भी करना चाहते हैं, ये कंटिन्यूअस भी लिख सकते हैं। चलो ये देखो एग्री और डिसएग्री, और देखो नो को क्या दिया है, चेक्ड दिखाया है। हम इसको ऐसा क्लिक कर सकते हैं, कौन सा चेक है कौन सा डिसचेक्ड है, ठीक है। यदि हम यहाँ पे जो चेक्ड एलिमेंट्स है इसको हम हटा देते हैं, ठीक है, तो अब देखो क्या आता है। देखो कोई भी सेलेक्ट है क्या, नहीं है, एग्री कोई नहीं है, तो हम इसको क्लिक करेंगे तब वो चेक्ड हो जाएगा। समझ में आया? चेक्ड करने का मतलब कि पहले से वैल्यू बताएगा उसके, ठीक है। तो हम लोगों ने वहां पे दोनों को हटा दिया, मतलब दोनों चेक्ड नहीं रहेगा, अब कोई भी एक सेलेक्ट हो सकता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला आपका जो है वो आपका आ, क्या चीज का है, ड्रॉप Check Box के लिए, Check Box में से कोई भी सेलेक्ट करने के लिए, ठीक है। यहाँ पे पैराग्राफ स्टार्ट कर रहे हैं। चलिए लेबल, लेबल दिया है चूज कार कर लिए, लेबल हम यूज ना करके हम चलो लेबल को हम दूसरा चीज नाम दे देते हैं, ठीक है। लेबल आगे भी पढ़ेंगे हम। यहाँ पे कार की जगह क्या कर सकते हैं, क्लास, क्या किए, कार की जगह class, choose your, choose your क्लास, ठीक है, लेबल क्लोज हो गया। और उसके अंदर हम क्या कर दिए, यहाँ पे पैराग्राफ लेके दिया हुआ है, एक मिनट, ये Check Box नहीं है, ये सेलेक्टेड Input मैसेज दिया है, मतलब आपका क्या है, दूसरा चीजें हैं, सेलेक्ट दिया है ना, ये Drop Down मेन्यू है, ठीक है। तो हम इसको नीचे स-, आ, कर देते हैं, हम इसमें काम नहीं करते हैं। पहले हम क्या करेंगे, Check Box पे काम करेंगे, ठीक है। Check Box में काम करने के लिए हम नया क्या लिए, पेस्ट, ठीक है, इसकी आवश्यकता नहीं होगी। क्या होगा, पैराग्राफ स्टार्ट कर रहे हैं। पैराग्राफ में क्या दिया गया है, टेन, क्या दिया है, टेक्स्ट क्लास टेंथ, ठीक। क्लास टेंथ के अंदर क्या है आपका Input है, टाइप क्या है, यहाँ पे रेडियो टाइप ना हो कि हमारा क्या ले, दिया जा रहा है, टाइप क्या बोल रहे हैं, check box, check box, check box, ठीक है, तो इसका नाम हुआ। अब इसकी और कौन कौन सा Attributes है, तो नेम है, ठीक है, वैल्यू है, ठीक है, वैल्यू के क्या दिया है यहाँ पे, वैल्यू को ऑन दिया हुआ है, ऑन, ठीक। और कुछ है क्या, और नेम के अंदर क्या किया है, क्लास, क्लास टेंथ, हम कंटिन्यू लिख लेते हैं, ठीक है, क्लास टेन, ठीक है, ठीक। अब देखो, अ, जो चीजें हैं आप Attributes को आगे पीछे कर सकते हैं। हम इसको कंटिन्यूस, अ, बदलना, अ, बदलना चाहते हैं तो हम कॉपी कर लेते हैं, क्योंकि सेम सेम चीजें आएगी। कॉपी किए और पेस्ट, ठीक है। Check Box ये भी है Attributes, लेकिन यहाँ पे आप टेंथ की जगह क्या कर लेंगे, ट्वेल्थ कर लेते हैं, ठीक है। Check Box ऑन है ये वैल्यू, और क्लास की जगह क्या आ जाएगा, ट्वेल्थ ले लिए, ठीक, पेस्ट किए और टेंथ की जगह क्या कर लिए, ग्रेजुएशन या फिर बैचलर डिग्री, एक ऑप्शन दिया है बैचलर डिग्री, ठीक है, बैचलर डिग्री आया। सेम चीजें हम आ, इसकी वैल्यू ऑन रहेगा, Check Box रहेगा और नेम की जगह क्या कर देंगे, बैचलर, या फिर बैचलर के अंदर आप दूसरा भी नाम दे सकते हैं, जैसे मैंने दे दी क्या, बीएससी, ठीक है, चाहे तो इस तरीके से लिख लिख सकते हैं, नहीं इस तरीके से लिखेंगे तो दिक्कत आ जाएगी, नेम को वैसे ही डालेंगे जैसा है, ठीक है। मास्टर डिग्री भी ऑप्शन दिया है, हम मास्टर डिग्री का भी नहीं यूज करते, ठीक है, तीन करते हैं, समय हमारे पास कम है। इतना समझ में आया। अब देखो हम कैसे इसको चेक करते हैं, रन करते हैं, एरर आएगा क्योंकि हम लोगों ने पेज को क्लोज नहीं किया, पैराग्राफ क्लोज नहीं किया है ना, ठीक है, तो हम इसको यहाँ से पैराग्राफ को क्लोज कर देते हैं, ठीक है, पैराग्राफ क्लोज। ये देखो फीडबैक आया, एग्री आया, क्लास टेन, ट्वेल्थ और बैचलर कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे मल्टीपल सेलेक्ट किया जा रहा है, ठीक है ना। जैसे हम सबमिट फॉर्म है, क्या क्या आपका क्वालिफिकेशन की बात करते हैं, क्वालिफिकेशन क्या क्या है, तो हम उसको इस तरीके से सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर आप जो दसवीं वाला है वो दसवीं डालेगा, जो बारहवीं वाला है दसवीं और बारहवीं दोनों डालेगा, जो ग्रेजुएशन वाला है क्या करेगा, तीनों डालेगा कि टेंथ भी है, ट्वेल्थ भी है और ग्रेजुएशन भी है, ठीक है। तो इस तरीके से ये मल्टीपल ऑप्शन आपको मिलेगा, किसके अंदर, किसके अंदर, Check Box के अंदर, और रेडियो के अंदर कोई एक, ठीक है, कोई एक, ठीक है। अब यहाँ पे आए हैं हम, कहाँ पे थे, पैराग्राफ, यहाँ पे जो कंटेंट लिखा हुआ है, ये जो ब्लैंक है आपके input के पहले, वो इधर दिखाता है, ठीक है, सामने में इन मतलब जो भी आपका एलिमेंट है उसके सामने जो कंटेंट लिख रहे हैं वो उस एलिमेंट के साथ दिखाएगा। ये Check Box में यही बस बना है, लेकिन उसके सामने जो लिखा है वो क्या है, आप यहाँ पे जो लिखे हो उसको आता है, ठीक है। वैसे ही आपके रेडियो में लिखा है यस और नो लिखे हैं वो भी आया है, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट जो है आपका क्या चीजें हैं, आपका drop down box. Drop down box पहले से बना हुआ है तो हम उसका यूज कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे क्या है, आ, लिखा हुआ है this is an example of drop down menu, single selection दिया हुआ है, तो हम उसको पूरा ना लिख के हम क्या लिखते हैं, चूज योर क्लास लिखते हैं, ठीक है, या फिर बोर्ड, हम चलिए इसी को लिख लेते हैं जैसा है। लेबल की जगह पी में की जगह क्या दे दिए, स्कूल एजुकेशन बोर्ड। अरे गड़बड़ हो गया, क्लोज हो गया वो, ये कौन सा है, ठीक है, वो जैसा हो गया कोई दिक्कत नहीं, हम सिर्फ लेबल को देखते हैं, बाकी चीज़ों को इग्नोर करते हैं, ठीक है। लेबल के बाद में जैसे हम क्या यूज करेंगे, पी यूज कर लेते हैं। यदि फाइल पे बना होता तो हमें ये सब प्रॉब्लम नहीं होती, ठीक है। बाकी चीजें हो गई है, हम सिर्फ अभी जो है Check Box आपके Drop Down में को ही देखेंगे, ठीक है। तो स्कूल एजुकेशन बोर्ड, ठीक है, बोर्ड हुआ। अब इसके अंदर हमने क्या किया, सेलेक्ट ऑप्शन आया। सेलेक्ट ऑप्शन में क्या है, आईडी दिया हुआ है, तो सेलेक्ट ऑप्शन के अंदर क्या क्या चीजें हो सकती है, साइज दिया हुआ है, ठीक है, और क्या है, नेम दिया हुआ है, ठीक है।
चलिए ये दो आईडी और है, उसको हम कार के जगह लिख देते हैं क्या, बोर्ड, ठीक है। ये बोर्ड के बारे में बता दें, स्कूल है बोर्ड, ठीक है। और साइज, साइज इसका जैसे क्या किया गया है, यहाँ पे तीन दिया है, हम क्या लेंगे, जैसे ऑप्शन दिया है वन, क्या है वन साइज, नेम क्या है, नेम स्कूल दिया हुआ है ना। चलो बोर्ड की जगह हम क्या कर दिए, स्कूल, आईडी को भी स्कूल डाल देते हैं, ठीक है, दोनों सेम रहेगा, कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक। ये तीन चीजें आपका किसके अंदर आया, सेलेक्ट के अंदर, ठीक है। सेलेक्ट के अंदर अब है, अब क्या सेलेक्ट करना है वो ऑप्शन में डालेंगे, जो एलिमेंट्स है उसके अंदर के आइटम्स हैं उसको हम ऑप्शन के अंदर डालेंगे। तो पहला ऑप्शन क्या है आपका, स्टेट बोर्ड, दूसरा ऑप्शन मेट्रिकुलेशन और तीसरा क्या है, सीबीएसई, ठीक है। इसमें सिर्फ उसका आ, क्या क्या है, वैल्यू दिया है, उसके अंदर हम Attributes का यूज नहीं किए हैं, ठीक है। तो जैसे हम यहाँ ये देखो, पहला ऑप्शन क्या दिया है, स्टेट बोर्ड, ठीक है। ये आपके ऑप्शन के बाहर रहेगा, ठीक है, और मिट गया। स्टेट बोर्ड, ठीक। जैसे वैल्यू डाल दिया क्या, सीजीबीएसई बोल सकते हैं, C G B S E, C B S E अपने स्टेट का क्या है, Chhattisgarh board of secondary education, तो ये स्टेट बोर्ड ही है, ठीक है। ये ऐसा आ, इसको ऑप्शन में रहेगा, स्टेट बोर्ड रहेगा, वो सिलेक्शन के लिए रहेगा, तो कोई भी जैसे दूसरे स्टेट का वो दूसरा डालेंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पे ऐसा डाल सकते हैं वैल्यू, ठीक है। नेक्स्ट जैसे आ, दिया हुआ है इसका मेट्रिकुलेशन, ठीक है। ये हम मेट्रिकुलेशन क्या होता है, टेंथ होता है, चलिए मैट्रिक, ठीक है। और यहाँ पे लिख क्या मैट्रिक होता है। पहले आ, पहले के समय में क्या होता था, बारहवीं बोर्ड नहीं हुआ करता था, तो ग्यारह नौवीं और जो ग्यारहवीं है वहीं तक कक्षा होती थी, ठीक है। तो ग्यारहवीं के बाद नहीं हो, होती थी, ठीक है। तो ग्यारहवीं क्या होता है, हायर एजुकेशन होता था स्कूल में, स्कूल के अंदर, तो इसी उसी को तो मेट्रिकुलेशन बोला जाता था, ठीक है। अब क्या बारहवीं आ गया है बोर्ड, पहले नहीं था मेट्रिकुलेशन, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट।